में थे।
एक बात समझ लेना, बहुत ही फलदायक बैठक हुआ और जब भी अच्छी बैठक होती है तब समझे कि कुछ जो मानसिकता की मीडिया जो है वो उल्टा अगर चलाती है तो इसका मायने रख समझ जाना चाहिए कि अच्छी बैठक हुई। तो कुछ मीडिया मानसिकता के लोग हैं यहाँ जिनको ये चीज़ें पच नहीं रही हैं कि भाई इतनी बड़ी अलायंस हो गई और सब लोग एकजुट बैठे हैं और फलदायक बैठक हो रही है तो उसकी नेगेटिव पब्लिसिटी जो है किस प्रकार से की जाए। अरे हम लोग तो सब लोग वहीं थे, तो यही बात हुई थी कि भाई कोई भी मीडिया में जाएगा तो एक दो लोग अपना बात कर लेंगे, बाकी सब लोगों की अपनी व्यवस्था थी, सब लोग चलेंगे। नीतीश जी निकले, हम लोग निकले, अखिलेश जी निकले, सब लोग निकले, उसमें कहाँ वो कोई दो राय है।
हालाँकि आज भी आपकी मुलाकात हुई है नीतीश जी से, लेकिन यहाँ की कई खबरों में कई जगह मैंने देखा कि आप लोग के बीच में भी जो है नाराजगी बढ़ गई है।
नहीं, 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 बेकार की बातें हैं, कोई नाराज़गी नहीं, एकदम मजबूती के साथ हम लोग साथ हैं और मजबूती के साथ यही निर्णय हुआ है कि भाजपा को हराना है और हम लोग इस काम में लगे हैं।
जिस तरीके से इतने एमपीज को एक साथ सैक कर दिया गया, उसके बाद जो प्रोटेस्ट की उसको लेकर भी सवाल उठाए गए।
नहीं, उन, नहीं, उसके बाद ज्वाइंट हम लोगों का हुआ, हर जगह हुआ जो तय हुआ था। आज भी लोग जो है जंतर मंतर पर बैठे हैं, हमारे पार्टी के भी एमपी बैठे हुए हैं, राहुल गांधी खुद बैठे हुए हैं, सभी दल के लोग हैं वहाँ india alliance के। तो ये तो हम लोग कर ही नहीं काम, लेकिन जो हुआ आप एक बात समझ जाइए, इतना बड़ा सिक्योरिटी को लेकर के जो है कैसे सिक्योरिटी में चूब हुई ये खबर नहीं है, कौन किसका मिमिक्री कर रहा है ये खबर में है। अगर कुछ सांसदों का जान चला जाता, देश के सबसे सुरक्षित पवित्र मंदिर में कुछ लोग आते हैं, घुस जाते हैं, अंदर दौड़ लगा देते हैं, इस पे चर्चा नहीं हो रही, लेकिन कौन किसका रिकॉर्डिंग कर रहा है इस पे जो है लोग ज़्यादा आहत हैं। तो यही न्यू इंडिया है।
सर एक और एक अंतिम सवाल, एक अंतिम सवाल ये है कि दलित फेस को लेकर जिस तरीके से कहा ये पार्टी ये हो, होने लगा, पॉलिटिक्स होने लगा कि खड़गे जी का नाम कह दिया गया, नीतीश जी नाराज हैं, आप लोग सुनी।
कहीं किसी की कोई नाराज़गी नहीं है, लेकिन यही तय हुआ कि सीट शेयरिंग जो है जल्द से जल्द कर लेना है और कई जगह जो होगी रैलियां होंगी वहाँ हम लोग जो है पाँच छः जगह कहाँ रैली होगी सब नेता लोग जाएंगे, यही चर्चा हुई थी।
बिहार में रैली होने वाली है, पहली रैली क्या?
नहीं, अभी अभी इसकी कोई खबर नहीं है।
धनखड़ से आप बहुत दुखी हैं, बोल रहे हैं कि जाट और किसानों का अपमान किया गया, मेरा मिमिक्री नहीं, जाट और किसानों का अपमान किया गया।
ये तो हम इससे सहमत नहीं है किसका अपमान किया गया, लेकिन देश के इतिहास में एक जायज़ सवाल विपक्ष ने पूछा था कि भाई आ करके स्पष्टीकरण दे दें कि कहाँ कोलैप्स हुआ है, कहाँ चूक हुई है पार्लियामेंट में सिक्योरिटी को लेकर के। इसको लेकर अगर डेढ़ सौ सांसदों को आप निलंबित कर दीजिएगा और आप अपना आंसू रो रहे हैं, इधर जो है पहलवान महिला जो है वो भी तो जाट है, उसको कौन अपमानित कर रहा है फिर?
तो ये बातें, आप तो चेयर पे हैं तो चेयर पे तो निष्पक्षता से आपको दोनों लोगों को लेके चलना पड़ेगा, पक्ष हो या विपक्ष हो।